हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सोम क्लासेस में। दोस्तों, यूपी पीसीएस के द्वारा गवर्नमेंट इंटर कॉलेज जीआईसी में लेक्चरर की पोस्ट निकाली गई हैं, जो लगभग चौदह सौ इकहत्तर हैं। चौदह सौ तिहत्तर पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। मगर सबसे महत्वपूर्ण बात जो इस बार राजकीय इंटर कॉलेज में जो आपका एग्ज़ाम होगा उसके पैटर्न को लेकर है और उसके एग्ज़ाम होने के तरीके को लेकर है। अभी तक जो वैकेंसी लगातार लेक्चरर की होती आई है, ये पहली बार होगा कि इस तरीके से एग्ज़ाम कराया जाए। आप ऐसा समझिएगा एग्ज़ाम पैटर्न को देकर, जैसे मानो कोई लोअर पीसीएस या पीसीएस को आप भर्ती करा रहे हैं लेक्चरर की, आप बात ही नहीं कर रहे। पूरा पैटर्न हम आपसे डिस्कस करके चलेंगे कि किस तरह से भर्ती कराई गई है। मगर बड़ी मात्रा में वैकेंसी निकली है, तैयारी में लग जाइएगा, पूरा तरीके से समझ कर चलेगा। मेल तथा फीमेल दोनों के लिए अच्छी तरीके से पोस्ट निकाली गई हैं, तो आप यदि अच्छी तैयारी करेंगे तो निश्चित तौर पर आपको वैकेंसी मिलेगी। हिंदी में माध्यम में भी, इंग्लिश माध्यम में भी, chemistry, bio, math, Sanskrit, economics, civics, जिससे भी आप बिलोंग करते हैं, हर में वैकेंसी निकाली गई है। यदि हम इसकी एलिजिबिलिटी की बात करें, योग्यता की बात करें, तो मास्टर डिग्री यदि आपके पास है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, और वो मास्टर डिग्री आपके किसी भी सब्जेक्ट में हो, चाहे तो आप एमए किए हों या फिर आपके पास मास्टर डिग्री ऑफ साइंस हो, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। कोई बीएड नहीं है, कोई एमएड नहीं है, और सबसे महत्वपूर्ण बात, बीएड या एमएड वालों के लिए कोई अधिभार भी यहाँ नहीं दिया गया है। आपको केवल प्री और मेंस एग्जाम देना होगा और उसके बाद फाइनल कट ऑफ लगेगा, नो इंटरव्यू। सबसे महत्वपूर्ण बात है, ना तो इसमें बीएड मांगा गया है, ना ही एमएड मांगा गया है, और ना ही उसी के लिए आपको अधिभार या कोई अंक मिलेगा, ना ही इंटरव्यू होगा। फाइनली आपका सिलेक्शन करा लिया जाएगा। खास बात यह है कि यूपी पीसीएस की वैकेंसी है, तो उम्मीद ये लगाई जा रही है कि डेढ़ साल में ये वैकेंसी कंप्लीट कर दी जाएंगी और आपको पोस्टिंग आपकी दे दी जाएगी। तो पूरी तरीके से तैयारी से करते चलिएगा। क्या सिलेबस है, क्या इसका कट ऑफ रहता है जनरली, वो भी हम आपसे डिस्कस करेंगे। देखिएगा, ऐसा पहली बार हो रहा है कि लेक्चरार की वैकेंसी में दो तरह के एग्जाम कराए गए हों। एक एग्जाम आपका जो पेपर वन होगा, और पेपर वन के आधार पर जो भी आपका कट ऑफ बनेगा उसी के आधार पर आपको पेपर सेकंड देना होगा। पेपर वन का जो सिलेबस है वो जनरल स्टडीज़ है, ऑप्शनल सब्जेक्ट है, और जनरल स्टडीज़ के चालीस क्वेश्चन आएंगे और ऑप्शनल सब्जेक्ट के अस्सी क्वेश्चन आएंगे। यानी आपको समझ कर चलना है कि जीके भी पूछा जाएगा पेपर वन में और ऑप्शनल सब्जेक्ट भी होगा। ऑप्शनल सब्जेक्ट वो होगा जो आपका मास्टर डिग्री में रहा होगा, या तो आप हिस्ट्री से रहे होंगे, या आप मैथ से, केमिस्ट्री, फिजिक्स से रहे होंगे, बायोलॉजी से रहे होंगे, किसी से भी यदि आपका जो भी मास्टर डिग्री में सब्जेक्ट रहा होगा वो सब्जेक्ट होगा, और साथ में आपका जीके का प्रश्न होगा।
जीके टोटल 300 नंबर का मार्क्स होगा और इसी के आधार पर आपको नेक्स्ट एग्जाम के लिए कॉल किया जाएगा। तो अब आपको केवल ऑप्शनल नहीं पढ़ना है, अब आपको जीके की भी तैयारी करनी है और अच्छी तरीके से करनी है, क्योंकि ये पार्ट पूरी तरीके से आपको फंसाने वाला है। जो यूपी पीसीएस की कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट रखकर, वो आपको तगड़ा कंपटीशन इस बार देखने को मिलेगा। टोटल 120 क्वेश्चन के लिए जो समय रखा गया है वो दो घंटे का समय रखा गया है। तो आप देख कर चलेगा आपको कैसे पेपर सोल्व करना है। यदि इसका मेन एग्जाम की बात करें, जब आपका पेपर वन हो जाएगा तो आपका उसके बाद पेपर टू होगा और पेपर टू का जो सिलेबस तय किया गया है, पेपर टू का सिलेबस इस तरीके से तय किया गया है कि एक फर्स्ट आपको जो पार्ट वन होगा वो जनरल हिंदी होगा जिसका पचास नंबर है और हिंदी निबंध होगा जिसका पचास नंबर है। जनरल हिंदी का जो सिलेबस है वो आप जानते होंगे, अलंकार, समास, एक शब्द, विलोम, तत्सम, ये सभी आपका इन पचास नंबर में है। और साथ ही हिंदी निबंध भी आपको लिखना पड़ेगा, यानी एस्से राइटिंग भी आपको लिखनी होगी। उस एस्से राइटिंग के पचास नंबर हैं, यानी मेंस का जो एग्जाम होगा उसमें सौ को सौ मार्क्स, सौ नंबर आपके हिंदी के लिए रिजर्व किए गए हैं तथा तीन सौ नंबर अब आपका ऑप्शनल होगा। और ऑप्शनल में आपको समझना होगा ये ऑप्शनल पेपर वन वर्ड्स नहीं होंगे, यानी एमसीक्यू टाइप नहीं होना है। ये आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे, जैसे जनरली आप यूनिवर्सिटीज एग्जाम देते हैं ऐसे एक क्वेश्चन दे दिया जाएगा, उसके लिए आपको पाँच या दस या पंद्रह नंबर मिलेंगे, यानी टोटल बीस क्वेश्चन इसमें आपसे पूछे जाने हैं। और बीस क्वेश्चन को वे आप पार्ट तीन में पूछेंगे, पार्ट ए, पार्ट बी तथा part C. Part A पंद्रह नंबर, पार्ट बी दस नंबर, पार्ट सी पाँच नंबर। उसके लिए आपको दे दिया जाएगा कि एक क्वेश्चन के लिए आपको डेढ़ सौ परसेंट लिख, डेढ़ सौ शब्दों में आपको उत्तर देना है। तो इस तरीके से अपना पैटर्न और समय अभी से आपको मेंटेन कर कर चलना है। वन वर्ड नहीं है कि आप क्लिक करके आ गए और आपका पेपर हो गया, नहीं, इस बार आपको लिख कर आना है, पूरा सोल्व करके आना है क्वेश्चन, तब आपको मार्किंग मिलने वाली है। सबसे महत्वपूर्ण बात होता है इस तरह के एग्जाम में टाइम को मेंटेन करना। यदि आप टाइम मेंटेन करना सीख गए तो कोई दिक्कत नहीं है, यदि आप टाइम मेंटेन करना नहीं सीख पाए तो दिक्कत ही दिक्कत है। तो समझ सकते हैं इस बार यूपी पीसीएस जीआईसी की जो पोस्ट निकली है पूरी तरीके से पैटर्न चेंज है, पूरी तरीके, और पहली बार विदाउट इंटरव्यू, बिना इंटरव्यू के वैकेंसी कराई जा रही है लेक्चरर के लिए। ना बीएड है, ना एमएड है, ना ही उसी के लिए कोई अधिभार है। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि इस बार दो पेपर होंगे, पेपर वन, पेपर टू, और पेपर टू हिंदी राइटिंग का और आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट राइटिंग का होगा, ऑप्शनल पेपर नहीं होगा।
यदि हम बात करके चलें कि इसका प्री का कट ऑफ कितना रह जाएगा, पेपर वन का कट ऑफ क्या रह सकता है, तो पेपर वन का कट ऑफ क्योंकि 40 नंबर की जीके और 80 नंबर का आपका ऑप्शनल है, और यूपी पीसीएस जो प्री एग्जाम होता है जनरली हम वहां भी देखते हैं जो उसका कट ऑफ है वो लगभग 70% पर रुक जाता है। तो बारह सते चौरासी यदि आप पिचासी और नब्बे के बीच क्वेश्चन कर कर आते हैं, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं, पिचासी से नब्बे क्वेश्चन, नब्बे क्वेश्चन के बीच यदि आप जनरल कास्ट में कर आते हैं प्री में, तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। ओबीसी कैंडिडेट के लिए 85 प्लस या 88 क्वेश्चन चाहिएंगे कम से कम मिनिमम, और एससी कास्ट के लिए 80 और एसटी के लिए लगभग 75। फीमेल कैंडिडेट 5 या 10 नंबर अपना घटाकर इसमें चल सकती हैं। ये मोटा मोटा है क्योंकि पहली बार इस तरह का एग्जाम कराया जा रहा है, तो पूरी तरीके से कट ऑफ बताना आसान नहीं रहेगा, मगर आपको अपना लक्ष्य तय करके चलना है कि मुझे मिनिमम 90 क्वेश्चन सोल्व कर आने हैं, उसके ज़्यादा चाहे मैं कितने भी कर दूं प्री के लिए। और मेंस की तैयारी आपको अभी से करनी है, केवल रटकर नहीं, सबसे ज़रूरी है आप लिखकर उसकी तैयारी करें। हम आपको इसका पीडीएफ भी प्रोवाइड कराएंगे सोल्व का कि किस तरीके से इसको क्वेश्चन पेपर आता है। तो दोस्तों इसकी तैयारी में लग जाइएगा। चौदह के साथ साथ यूपी जी पीएससी की तरफ से कहा गया है कि इस वैकेंसी को हम पहली बार करा रहे हैं, उसके लिए हमने पैटर्न इसलिए बदला है क्योंकि जो कैंडिडेट की लगातार शिकायत आ रही थी कि उसमें कुछ तरह की धांधली होती है इंटरव्यू को लेकर, तो इसलिए हमने इंटरव्यू को ख़त्म कर दिया है। केवल अब आपको अपनी मेहनत और जो आप में दम है, जो आप में कैपेबिलिटी है, उसी के आधार पर आपको सिलेक्शन मिलने वाला है। तो अब इस दिमाग में से हेडेक निकाल दीजिएगा कि आपको इंटरव्यू के आधार पर बाहर कर दिया जाएगा, बिल्कुल नहीं। यदि आप में कैपेबिलिटी होगी, आपने आप में क्वेश्चन सोल्व करने की हैबिट होगी, तो आप निश्चित तौर पर आपको सिलेक्शन मिलेगा। और मान कर चलिएगा जो नॉन पीसीएस की तैयारी करने वाले कैंडिडेट हैं उनके लिए आसान नहीं होने वाला है, क्योंकि ये पेपर ऑप्शनल नहीं है, राइटिंग एग्जाम होना है और राइटिंग एग्जाम में निश्चित तौर पर हर कैंडिडेट को लिखने की कला नहीं आती, तो वो भी आपने अपने आप में विकसित करनी होगी। और सबसे महत्वपूर्ण बात, यूपीपीएससी इस वैकेंसी को 2021 में कंप्लीट करने के पूरे पूरे मूड में है। इसकी लास्ट डेट एग्जाम फॉर्म की जो ख़त्म होने की 18 जनवरी है, और मे भी हो सकता है अप्रैल या मार्च, अप्रैल या मई में ये आपका प्री का एग्ज़ाम करा लिया जाए। तो दोस्तों लग जाइएगा तैयारी में और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।